हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं लेके आई हूँ हरी मिर्च का तीखा चटपटा मसालेदार अचार। और एक बार ये मसाला बना ले और कई तरह से अचार बना सकते हैं। इस मसाले से नए ट्रिक से हम बनाएँगे और साले साल तक चलेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो चलिए फिर बना लेते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पे सर्दियों का मौसम आ गया है, ये बड़ी वाले हरी मिर्च मिल जाते हैं तो आप जाइए मार्केट से ले आइए और फटाफट ये रेसिपी बनाइए। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हमने हरी मिर्च को एक घंटे पहले ही धो करके धूप में रख दिया था। फिर उसके बाद इसमें पानी वगैरह ना रहे बिल्कुल भी, इसे हम एक कपड़े से पोंछ लेंगे इस तरह से। इसका डंठल नहीं तोड़ेंगे बिल्कुल भी। अब हमें क्या करना है, इससे बीच में हमें कट लगा लेना है। तो ध्यान से हम कट लगाएँगे ताकि इसके डंठल ना टूटे और अच्छे से इसमें कट लग जाए। तो ये देखिए, ऐसे हमें बढ़िया से सारी हरी मिर्चों को कट कर लेना है। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और मेरे ट्रिप से बनाएँगे तो एक ही बार में आपका अचार बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बनेगा। तो हमने इस तरह से सारी हरी मिर्च को कट कर लिया है, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे, चलिए मसाला रेडी करते हैं। मसाला रेडी करने के लिए यहाँ पे हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पे, उसमें डाला है एक टेबल स्पून सौंफ। सौंफ का फ्लेवर बहुत बहुत अच्छा लगता है इसमें। साथ में इसी में हम यहाँ पे डाल देंगे ताकि जो हमारा अचार है ख़राब ना हो, इससे हम डाल दिए हैं मेथी। मेथी डालने से क्या होता है, जो हमारा अचार है ज़्यादा दिन तक चलता है, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता है। तो यहाँ पे मेथी की क्वांटिटी हमने एक टेबल स्पून रखा है। साथ में जीरा ऐड कर देंगे एक टेबल स्पून। सौंफ को हम ज़्यादा लेंगे। इसी के साथ यहाँ पे हम डाल देंगे, जैसे आ, हमें आ रहे अचार में भुकुड़ियाँ लग जाती हैं, हो जाता है कभी-कभी, तो वो ना लगे इसके लिए हमने यहाँ पे एक टेबल स्पून डाल दिया रॉयल यानी कि सरसों। फिर इसी के साथ अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन का फ्लेवर इसमें अमेजिंग है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पे हम फिर डाल देंगे काली मिर्च। काली मिर्च का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है और क्योंकि जो हरी मिर्च होता है, कम तीखी वाली हरी मिर्च है, कम तीखी रहती है, इससे काली मिर्च ज़रूर डालें, हल्का सा तीखा सा पन रहेगा। तो बढ़िया सा लो फ्लेम में हम बढ़िया से मसाले को भून लेंगे। तो फ्लेम को हम लो ही रखेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम में बढ़िया से मसाला भूनना है, ज़्यादा नहीं, जब तक मसाला चटकने लगे उतना ही भूनना है। तो लीजिए मसाला हमारा भून करके रेडी हो गया। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसे बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी। इसे हम ठंडा होने देते हैं। तो ठंडा हो गया है, इसे हम चेक कर लेंगे एक बार हाथ से, तो ये पूरा ठंडा हो गया है। अब क्या करना है, इसको हमें पीस लेना है। तो पीसने के लिए हमने मिक्सी का जार लिया है। सारे मसाले को हम ऐसे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इस तरह से ट्रांसफ़र कर देंगे और कुछ मसाले और ऐड कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे हमने डाल दिया है कम तीखी वाली लाल मिर्च एक टेबल स्पून, मतलब डेढ़ टेबल स्पून भर करके। इसी के साथ यहाँ पे एक टेबल स्पून भर करके हम ऐड कर दिया है हल्दी पाउडर। फिर इसी के साथ यहाँ पे डाल देंगे काला नमक। काला नमक से अचार ख़राब भी नहीं होता है और स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर इसी के साथ यहाँ पे हम ऐड कर देंगे सफ़ेद नमक। तो यहाँ पे दो टेबल स्पून भर कर के सफ़ेद नमक ऐड किया है। यहाँ पे आप दो चम्मच खटास के लिए अमचूर पाउडर डाल दें फ्रेंड्स, हमारा वीडियो स्किप हो गया था। और इसे हम ढक्कन लगा के दरदरा पीसेंगे। तो ऑन ऑफ करके हमें दरदरा पीसना है। तो ये लीजिए मसाला हमारा रेडी हो गया है। इसका आप लुक देखिए। आप इस मसाले से कई तरह के अचार बना सकते हैं। भरवा अचार कई तरह से बन जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक बार ये मसाला बनाएं और कई रंग के अचार बना सकते हैं। फिर उसके बाद ये क्या करें कि हमें इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए, है ना एकदम मार्केट के जैसे, और घर भी इतना स्वादिष्ट। आप मसाला बना करके तैयार करें और फटाफट भरवा अचार इस तरह से बना लें। अब चलिए दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने पैन ले लिया है, फ्राई पैन है, आप कोई भी पैन ले सकते हैं। उसमें हम डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। तो मस्टर्ड ऑयल हमने करीब ढाई सौ ग्राम से ऊपर लिया है। तो मस्टर्ड ऑयल क्या करेंगे, हमें बढ़िया से गर्म करना है, एकदम इसमें धुआं सा आने लगे। तो यहाँ पे हम डाल देंगे हींग। हींग से क्या होगा, जो अचार है हमारा ख़राब नहीं होगा और तेल में हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। अचार में हींग बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और अचार ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पे हींग को हमने बहुत ही अच्छे से तेल को गर्म कर लिया है। तो हींग वाला तेल बन के रेडी हो गया है। ये देखिए अब क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। कितना बढ़िया इसमें धुआं छोड़ दिया है। अब इसे हम क्या करेंगे, जो मसाला हमने रेडी किया है उसमें हम हींग वाला तेल को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और चार चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ध्यान से ऐड करेंगे, अगर मसा हमें कम लगेगा मसाले में ऑयल तो फिर हम और ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे हमें मिक्स कर लेना है। फिर इसी के साथ यहाँ पे हम खटास के लिए और अचार ख़राब ना हो इसके लिए हम ले लिए हैं सिरका। तो यहाँ पे हमने सिरका का यूज़ किया है, आप स्किप भी कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप अगर लॉन्ग टाइम तक चलाना चाहते हैं तो आप इस तरह से विनेगर का सिरका ज़रूर ऐड करें। इससे क्या होता है, जो हमारा अचार है बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। फिर उसके बाद हमें अचार को अच्छे से मसाले को बढ़िया से मिक्स करना है। तो हाथ के हेल्प से बढ़िया से हमें अचार को मिक्स कर लेना है, मतलब ये मसाले को मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया मसाला हमारा बन कर के तैयार हो गया है। ये देखिए, है ना बहुत ही शानदार। तो अब हमें क्या करना है, मसाला हमने रेडी कर लिया है तो इसमें हम थोड़ा सा कलौंजी ऐड कर देंगे। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो कलौंजी डाल करके मिक्स कर लेंगे। तो अचार का मसाला हमारा रेडी हो गया है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये मसाला बहुत जल्दी बन जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पे हमने हरी मिर्च को वापस से ले लिया है और ये मसाले को हमें फिल करना है हरी मिर्च में। तो ये देखिए कैसे हमें फिल करना है, बस इस तरह से हल्का सा प्रेस करते हुए फैलाते हुए स्पून के हेल्प से बढ़िया से भर लेंगे। आप चाहें तो क्या करें, ये मिर्ची को हाफ हाफ भी कर सकते हैं, आधा आधा कट कर लें। तो आधा आधा कट करके आप भरवा मिर्ची भर सकते हैं, मतलब इस तरह से। तो खूब अच्छे से हमें मसाले को भर देना है। तो ये देखिए इस तरह से प्रेस करते हुए फिंगर से इसे इसमें हम फिल कर देंगे। ये देखिए एकदम मेरे प्रोसेस से इस तरह से बनाएंगे तो आपका यकीन मानिए अचार सालों साल तक बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। तो ऐसे हमें सारे मसाले को इसमें फिल कर देंगे। तो आप क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा दिन का मतलब साल तक बनाना चाह रहे हैं, या फिर आप कम आ, मतलब जैसे कि महीने दो महीने के लिए बना सकते हैं, तो आप इतनी ही क्वांटिटी रखें सामग्री का। तो ये देखिए हमने सारे मसाले को बहुत ही अच्छे से फिल किया है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि इसके डंठल नहीं टूटने चाहिए। तो अब चलिए हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है कांच का जार, इसे हम बढ़िया से धो करके साफ़ सुथरा कर लिया है और धूप में इसे अच्छे से सुखा लिया है। तो बढ़िया से जो कांच का जार होना चाहिए साफ़ सुथरा एकदम, बिल्कुल भी वाटर वगैरह नहीं होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए। फिर उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे कोयला है। कोयला तो सबके आ, मतलब मिल जाता है, अगर नहीं मिलता तो आप मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो आप कोयलों को इस तरह से गैस में गर्म कर लें, तो थोड़ा सा समय लगेगा इसे गर्म होने में। इससे क्या होता है, जो अचार है बिल्कुल भी नहीं ख़राब होता है। तो कोयले को हम इस तरह से गैस पे गर्म कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से जला लेंगे जिसे कहते हैं। तो कोयला हमने जला करके रेडी कर लिया है। अब एक प्लेट लेंगे, उसमें हम इस कोयले को रख लेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमने हींग लिया है, यहाँ पे हींग हम इसमें कोयले में इस तरह से डाल देंगे। ये धुआं उठने लगा। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास कांच का कंटेनर है उसमें हम इसे रख देंगे। पूरे तरफ ये हींग वाला धुआं फैल जाएगा। इससे क्या होगा, अचार बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा, सालों सालों तक आप रख सकते हैं। तो इसे हम एक मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, जो सारे हरी मिर्च को हमने बनाया था सारा एक एक करके इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। आप चाहे तो हरी मिर्च को दो भागों में कट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे जितने आ सकेंगे हम उतना इसमें ऐड कर देंगे। और अगर आपने अचार ज़्यादा बनाया है, मतलब हरी मिर्च ज़्यादा बनाया है, तो आप कंटेनर ज़्यादा बढ़ा लें। तो इसमें हम इस तरह से सारी हरी मिर्च को ऐड कर देंगे। तो अब क्या करेंगे, जो हमने इसमें ऐड करेंगे हम हींग वाला ऑयल, इससे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस तरह से ऊपर से हम हींग वाला ऑयल ऐड कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा दिन तक अचार चलाना है तो ऑयल की क्वांटिटी जो है ज़्यादा रखिए। अगर आपको छ जैसे एक से दो महीने तक चलाना है तो ऑयल की क्वांटिटी कम रखिए।
तो अब हम क्या करेंगे, ढक्कन बंद करके ऊपर से नीचे तक इसे हिला देंगे इस तरह से। इससे क्या होगा, जो हमारा मसाला है मतलब ऑयल है अच्छे से मिक्स हो जाए, सारे हरी मिर्च के मसाले में अच्छे से पहुँच जाए। तो ये देखिए, आप इसे दो से तीन दिन तक हल्की धूप में भी रख सकते हैं। ऊपर से ढक्कन निकाल दीजिए, हल्का सा कॉटन का कपड़ा ऊपर से लगा करके रख सकते हैं, इससे अचार गल जाएगा। अगर आप मेरे तरीके से अचार बनाएंगे तो आपका अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। पहली बार में ही इतना स्वादिष्ट और टेस्टी अचार बन के रेडी होगा। तो इस तरह से आप बनाएं, पूरी और पराठा के साथ खाएं, आपको सब में अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। हर हर महादेव। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक से सब्सक्राइब।